नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका बिहार बुलेटिन में। रुक करेंगे बिहार की तमाम खबरों की तरफ। बिहार में कोरोना का खतरा तेजी से बढ़ रहा है और राज्य में हर घंटे एक कोरोना संक्रमित मिल रहा है और पिछले 24 घंटे में कोरोना के 23 नए संक्रमितों के मिलने से स्वास्थ्य विभाग की नींद उड़ गई है और खतरा पटना में सबसे अधिक बढ़ गया और राजधानी में कई इलाके ऐसे हैं जहाँ संक्रमण को लेकर अलर्ट नहीं रहे तो संक्रमित हो सकते हैं और इसमें शहर की एजी कॉलोनी प्रमुख स्तर पर है जहाँ सबसे अधिक एक्टिव मामले हैं और बिहार में एक दिन में 23 मामले आने के बाद अब एक्टिव मामलों की संख्या इक्यासी हो गई है और 23 नए मामलों में पटना में सबसे अधिक 13 नए मामले सामने आए। और वहीं बात करें बेगूसराय की तो बेगूसराय में दो नए मामले सामने आए, दरभंगा में एक नया मामला आया है और मुजफ्फरपुर में दो नए मामले सामने आए। और पटना की बात करें तो पटना के बाद सीतामढ़ी में सबसे अधिक तीन नए मामले सामने आए और सुपौल में एक नया मामला, जबकि बाहर से आने वाला एक युवक संक्रमित पाया गया। और दिसंबर के 12 दिन में सत्तानवे नए संक्रमितों ने स्वास्थ्य विभाग की नींद उड़ा दी। ओमिक्रॉन के खतरे के बीच तेजी से बढ़ रहे मामलों से हड़कंप मच गया। पटना में एक्टिव मामले तेजी से बढ़ गए और अब बिहार में इक्यासी एक्टिव मामले भी हो गए। और रविवार को दो लाख बाईस लोगों की कोरोना जांच कराई गई और संक्रमण का मामला बढ़ने से जांच भी बढ़ा दी गई है और रिकवरी रेट भी संक्रमण बढ़ने के कारण घट रही है। और अब बिहार में रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव बत्तीस प्रतिशत हो गई है और बिहार में मौत का आंकड़ा भी स्थिर बना हुआ है और ये एक बड़ी राहत है। और अब तक बिहार में सात लाख से ज्यादा लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं और इसमें से सात लाख लोगों ने कोरोना को मात भी दी है। कोरोना संक्रमण से जिंदगी हारने वालों की संख्या बारह हजार नब्बे पर है और संक्रमण का खतरा इसलिए भी अधिक है क्योंकि राज्य में इक्यासी एक्टिव मामले सामने आ चुके हैं। और वहीं दरभंगा में ग्यारहवें चरण के मतदान के दौरान बोगस वोट डालवाने के आरोप में लोगों ने जमकर तोड़फोड़ की और ईवीएम सहित चुनाव सामग्री को क्षतिग्रस्त कर मजिस्ट्रेट और पुलिस बल पर हमला कर दिया गया। मजिस्ट्रेट को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया और इसमें चार लोग घायल हो गए। और घटना कुशेश्वर स्थान प्रखंड की चिगरी सिमराहा पंचायत के चिगरी गाँव स्थित बूथ संख्या एक सौ इक्यावन और एक सौ बावन की। एसएसपी बाबू राम ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि मतदान में लगे पदाधिकारी, पुलिसकर्मियों पर हमले और ईवीएम और अन्य चुनाव सामग्री को तोड़फोड़ करने के आरोप में मुख्य प्रत्याशी वीरेंद्र चौपाल समेत छह लोगों को गिरफ्तार किया गया और मुख्य आरोपी मिथिलेश यादव और उसकी पत्नी फरार है और उसकी गिरफ्तारी के लिए एसडीपीओ बिरौली के नेतृत्व में छापेमारी की जा रही। और उन्होंने बताया कि इस पूरे मामले में तिलकेश्वर ओपी प्रभारी अखिलेश राय की भूमिका संदिग्ध है।
और इसकी जांच भी की जा रही है। और इसके अलावा एसएसपी ने बताया कि अभियुक्तों पर कड़ी कार्रवाई का निर्देश भी दिया गया। और वहीं आक्रोशित लोगों ने गिरफ्तार लोगों को पुलिस के कब्जे से मुक्त कराने की मांग को लेकर समस्तीपुर दरभंगा सीमा से सटे इक्यासी नंबर मुख्य सड़क के टीटर चौक पर पुलिस का घेराव भी किया। और घटनास्थल पर डीएम डॉक्टर त्यागराजन एसएम और एसएसपी बाबूराम कैंप कर रहे हैं और डॉक्टर त्यागराजन एसएम के आदेश पर बूथ संख्या एक सौ इक्यावन और एक सौ बावन पर हुए मतदान को रद्द करते हुए पुनर्मतदान का आदेश दिया गया। मुखिया, जिला परिषद, पंचायत समिति सदस्य और वार्ड सदस्य का पूर्ण वर्तमान और पूर्ण मतदान 14 दिसंबर की सुबह 7 बजे से होगा और मतपेटी सुरक्षित रहने के कारण पंच और सरपंच का चुनाव नहीं होगा। वहीं लालू प्रसाद की बेटी रोहिणी आचार्य ने मामा साधु यादव को कंस कहा तो बदले में साधु यादव ने कहा कि रोहिणी के बच्चों का मामा भी कंस होगा। अहंकार में ये लोग कुछ भी कह रहे हैं और धन संपदा में ये लोग पागल हैं। और साधु यादव हालांकि अपनी बहन पूर्व सीएम राबड़ी देवी के दिल्ली से आनन फानन में लौटने के बाद पहले से शांत दिखे। और तेजस्वी की शादी के बाद दिए अपने बयान पर साधु यादव ने कहा कि कुल खानदान को बचाना गुनाह है क्या? अगर है तो पार्टी के मैनिफेस्टो में लिख दे कि जात में शादी नहीं करे, जमात में करे, सब कुछ धन संपत्ति जमीन ही नहीं है। वह निजी चैनल से बातचीत में बोल रहे थे। और साधु यादव ने कहा है कि परिवार के मामले में किसी प्रवक्ता को बयान नहीं देना चाहिए। कहा कि ईमानदार बनो, ईमानदार बनो। और कहा कि मेरे पास मेरे मोबाइल में आंध्र से कोलकाता से ऐसी ऐसी तस्वीरें आई कि पूछे मत, और समय आने पर इसके बारे में बताएंगे। और इसलिए सुधर जाओ, कुल खानदान में दाग मत लगाओ और भगवान माफ नहीं करेगा। और साधु यादव का इशारा आरजेडी प्रवक्ता शक्ति यादव पर था, जिन्होंने कहा था कि इमली गोटाई का मौका नहीं मिला इसलिए मामा जी का गला घोट रहा है। और साधु यादव ने लालू प्रसाद के बेटे को नसीहत भी दी है कि सुधर जाओ, नहीं तो गिरोगे तो उठ नहीं पाओगे। और रविवार को साधु यादव का गुस्सा पहले से ठंडा दिखाई दिया और वो पहले की तरह गंभीर आरोप या अपशब्दों का इस्तेमाल करते नहीं दिखे हैं। और वहीं सिवान के पूर्व सांसद दिवंगत मोहम्मद शहाबुद्दीन का मकबरा बनने में रुकावट की खबरों ने खूब सुर्खियां बटोरी थी। और वहीं बताया गया कि मकबरा बनाने पर कोर्ट ने रोक लगा दी। हालांकि अब इसे और इस मामले में दो अलग-अलग तरह के बयान भी आ रहे हैं। और इस मामले में शहाबुद्दीन परिवार के करीबी माने जाने वाले आरजेडी के दो नेता अलग-अलग बयान दे रहे हैं। और आरजेडी नेता हामिद रजा उर्फ डब्लू खान का कहना है कि साहब मोहम्मद शहाबुद्दीन का भव्य मकबरा बनना चाहिए और वो सिर्फ अकलियत के नहीं बल्कि पूरे समाज के नेता थे और उनके चाहने वालों ने उनकी याद में मकबरा बनाने के लिए देश के कोने-कोने से तरह तरह के पत्थरों का इंतजाम किया, लेकिन इसमें साजिश के तहत अड़चन पैदा की जा रही है। और उन्होंने कहा कि सरकार को चाहिए कि उनकी याद में बड़ा मकबरा बनाने की पहल की जाए। अगर सरकार पहल नहीं करती है तो उनके चाहने वाले और खुद आगे की व्यवस्था करेंगे। और वहीं मकबरा न बनने देने की साजिश करने वाले लोग कौन हैं? दूसरी ओर आरजेडी के प्रदेश महासचिव अदनान अहमद सिद्दीकी ने रुकावट की खबर को अफवाह बताया है और उन्होंने कहा है कि मकबरा का कार्य लगभग पूरा हो गया और फाइनल टच देना बाकी रह गया। परिवार में वैवाहिक कार्यक्रम होने के चलते विलंब हुआ है और मकबरा जल्द बनकर तैयार हो जाएगा। हाजीपुर में देर शाम वैशाली परिसदन में आरजेडी के विधायक डॉक्टर मुकेश रोशन की चाय में कीड़ा मिला और इस पर विधायक भड़क गए और सर्किट हाउस में मंत्री, सांसद, विधायक समेत अन्य अधिकारियों को सुविधा दी जाती है, लेकिन सर्किट हाउस की बदतर व्यवस्था से विधायक नाराज हो गए और फिर उन्होंने कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाई है। दरअसल पटना से अपने क्षेत्र में जाने के दौरान महुआ विधानसभा से आरजेडी विधायक डॉक्टर मुकेश रोशन हाजीपुर पासवान चौक स्थित सर्किट हाउस में रुके थे और यहाँ उन्हें कर्मचारियों ने चाय पीने के लिए दी और इसी दौरान विधायक की नजर चाय के प्याले में पड़ी और चाय में कीड़े देखकर वो भड़क गए और नाराज विधायक ने सर्किट हाउस के कर्मचारियों पर एफआईआर करने की बात कही है और विधायक ने कहा कि यहाँ बड़े-बड़े नेता आते हैं और इनकी चाय में भी कीड़ा परोसा जा रहा है और उन्होंने कहा कि ये जान से मारने के लिए कोई साजिश हो सकती है। और विधायक ने कहा कि सर्किट हाउस को आउटसोर्सिंग के माध्यम से चलाया जा रहा है, जब से निजीकरण हुआ है तब से गंदगी देखी जा रही है और इसकी शिकायत वैशाली डीएम एसडीओ को की गई है और मामले में सदर थाना में कर्मियों के खिलाफ लिखित शिकायत की गई है। और जानकारी के अनुसार विधायक की शिकायत पर सदर थाना की पुलिस ने सर्किट हाउस के दो कर्मियों को हिरासत में भी लिया और उनसे पूछताछ की जा रही है। औरंगाबाद में एक मुख्य प्रत्याशी ने वोटिंग से पहले मतदाता से समाज सेवा करने का वादा किया, फिर अपने पक्ष में वोट करने के लिए पैसे दिए और जब वोट नहीं मिला तो मुखिया प्रत्याशी ने पहले उसकी पिटाई की, फिर उठक बैठक लगवाई और उसके बाद उसका जी नहीं भरा तो सरेआम उससे थूक चटवाया गया। और यह शर्मनाक तस्वीर जिले के कुटुंबा प्रखंड से सामने आई है और आरोपी मुखिया प्रत्याशी बलवंत कुमार डुमरी पंचायत के सिगना गांव का रहने वाला है और यह वीडियो खरांती टोले बैया बिगा गांव का है। और इस गांव के दो युवकों अनिल कुमार और मंजीत से मुखिया प्रत्याशी बलवंत कुमार ने उठक बैठक लगवाई और आपत्तिजनक बातें भी कही और इन्हीं में से एक युवक को वो थूक चटवाते हुए भी नजर आ रहे हैं। हालांकि आरोपी पक्ष का कहना है कि दोनों युवक शराब पीकर हंगामा कर रहे थे, इसलिए नशा टूटने के बाद उन लोगों से उठक बैठक लगवाई गई है और ये अक्सर शराब पीकर लोगों से गाली गलौज करते हैं, लेकिन वीडियो में कही जा रही बातें कुछ और ही कहानी कह रही है। हालांकि वीडियो सामने आते ही पुलिस हरकत में आ गई है।
औरंगाबाद के एसपी कांतेश कुमार मिश्रा के निर्देश पर अंबा पुलिस ने बलवंत कुमार को गिरफ्तार कर लिया और एसपी ने बताया कि पूरे मामले की जांच की जा रही। पटना में शादी समारोह के दौरान आतिशबाजी के कारण रविवार देर रात बेली रोड स्थित महाराजा गार्डन में भीषण आग लग गई और देखते ही देखते पूरा पंडाल खाक हो गया और स्टेज से दूल्हा दुल्हन को जान बचाकर भागना पड़ा और आसपास के मैरिज हॉल में भी भगदड़ मच गई। और जब तक फायर ब्रिगेड की गाड़ी आती, महाराजा गार्डन में गेट छोड़कर कुछ भी सुरक्षित नहीं बचा। और संयोग अच्छा रहा कि इस घटना में जान माल का नुकसान नहीं हुआ और आग आगे की तरफ से लगती तो जान बचा पाना मुश्किल हो जाता। बेली रोड पर स्थित महाराजा गार्डन में देर रात शादी समारोह चल रहा था और इस दौरान जमकर आतिशबाजी हो रही थी और धूमधाम से हो रही शादी में भीषण आग लग गई और आग से खल मच गया। और आसपास के लोगों ने बताया कि महाराजा गार्डन में पटना के अशोकनगर निवासी राजकुमार की बेटी की शादी थी और गया से देर शाम बारात आई और बारात के ठहरने की अलग से व्यवस्था की गई थी और महाराजा गार्डन में शादी का भव्य इंतजाम किया गया था और बारात आने के बाद जयमाला कार्यक्रम चल रही थी और इसी दौरान आतिशबाज से आग पकड़ ली और जयमाला हो रहा था और मंच पर आग लगी। आग की लपटें तेजी से फैलते हुए पूरे महाराजा गार्डन को अपनी चपेट में ले लिया और बारात में मौजूद सभी लोग सामान लेकर भागने लगे और महाराजा गार्डन में काफी गैस सिलेंडर था और आग लगने की घटना के बाद सबसे पहले वहां से गैस सिलेंडर को हटवाया गया। अगर गैस सिलेंडर फटता तो आसपास के इलाकों में तबाही मच जाती, लेकिन लोगों ने अपनी तत्परता से गैस सिलेंडर को वहां से हटवा दिया और इसके बाद समय नहीं बचा कि आग पर काबू पाया जा सके और आग के लपटों से गेट छोड़कर पूरा पंडाल जल गया और जयमाला के दौरान मंच पर लगी विशेष फुलझड़ी की चिंगारी से आग की आशंका जताई गई है। गोपालगंज जिले के हथुआ थाना क्षेत्र के हथुआ मीरगंज मुख्य मार्ग स्थित राजेंद्र प्रसाद हाई स्कूल के पास बाइक सवार बदमाशों ने एक युवक को गोली मार जख्मी कर दिया और घटना के बाद जख्मी युवक को इलाज के लिए हथुआ अनुमंडलीय अस्पताल में भर्ती कराया गया और डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए गोरखपुर रेफर कर दिया और जानकारी पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी और मीरगंज थाना क्षेत्र के सवरेजी गांव निवासी के पूर्व सरपंच रुदल पंडित के 25 वर्षीय बेटे प्रकाश कुमार मीरगंज स्थित अपने घर बाइक से लौट रहा था, तभी पहले से ही घात लगाए बाइक सवार बदमाशों द्वारा उसे रुकवाकर पहले मोबाइल छीनने की कोशिश की गई और इसमें विफल होने के बाद पीछा करते हुए डॉक्टर राजेंद्र कॉलेज के पास गोली मार दी गई और गोली युवक के पेट में लगी, जिससे मौके पर ही वो गिर गया और बेहोश हो गया। बाइक सवार युवक को मरा समझकर अपराधी हवाई फायरिंग करते हुए फरार हो गए और घटना की सूचना मिलने पर हथुआ थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और घायल युवक को आनन फानन में इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल हथुआ लेकर गई और पुलिस ने घटना की सूचना परिजन को दे दी और वहीं इस आपराधिक वारदात के बाद इलाके में दहशत फैल गई है और फिलहाल घटना के कारणों का खुलासा नहीं हो सका है।